तो हेलो फ्रेक स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल में तो आज हम बात का निवाल है तौप टेन टॉलेज डॉग इन डा वर्ल्ड तो तेन नमबर में हमारे आने वाली जो ग्रीड है वो है सेंट बननाट सेंट बननाट को जेंटल जाइन डॉग के नाम से भी माना जाते है इनका ओरीजिन स्वीजर लैंड से ये बहुत शान सभाव के ब्रीड होती है और इनकी मैक्सिमान हाइट होती है 29 इंचेस तक सिफ 29 इंचेस तक इनकी हाइटो और नाइन नमबर में हमारी जो डॉग बीड आने वाली है वह है लियॉन बर्जर इनका ओरीजिन जर्मनी से है वर्ल्ड वर वन में यह डॉप ब्रीड एक्स्टेंड होने में चले गई थी और 25 डॉप बस बचे थे और इनकी एवरेज हाइट होती है 29 इंचेस तक यह बहुत अच्छी डॉप ब्रीड होती है और एर्थ सेवन नमबर में जो हमारी डॉप ब्रीड आने वाली है वह है नेपॉलियन माश्टी इनका ओरीजिन इडली से है और इनकी मैक्सिमम हाइट होती है 29 तू 30 इंचेस तक और यह बहुत अच्छी ब्रीड होती है और इनका एवरेज वेट होता है 70 तू 75 केजी तक वालाब यह हेवी ब्रीड भी होती है और लो इसकीन होने के वज़े से यह बहुत अग्रेसिव डिक्टे हैं लेकिन अग्रेसिव नहीं होते है 7 नमबर में जो हमारी डॉप ब्रीड आने वाली है वह एक ग्रेट परनिस नौर्थ अमेरिका 30 इंचेस तक इनकी एवरेज हाइट होती है इन्हें नौर्थ अमेरिका में इन्हें ग्रेट परनिस डॉप कहा गया था और 6 नमबर में जो हमारी डॉप ब्रीड आने वाली है वह है केंगल केंगल ब्रीड आप जानते हैं कि इनके मैक्सिमा माइड होती है 31 इंचेस तक यह बहुत हीज ब्रीड होती है और बहुत अच अच्छे गाड डॉप होते हैं और इनकी कम से कम मैक्सिमाम हाइट होती है 31 तु 32 इंचेस तक यह बहुत अच्छे डॉप ब्रीड होते हैं बहुत अच्छे गाड डॉप होते हैं और फोर्थ नमबर में आने वाली ब्रीड है स्कॉटिक डियर हाउंड इनका ओरीजिन इनकी मैक्सिमाम हाइट होते है 32 इंचेस 33 इंचेस तक और इनका ओरीजिन इंगलेंड से हैं और यह बहुत अच्छे डॉप ब्रीड होते हैं जोर्बा नाम का एक डॉप था जिसका केजी 155 केजी था और हाइट 37 इंचेस तक यह तब आप जान सकते हैं कि यह कितने जबरी से इंटेजार था ग्रेट डेन आई गया और 33 33-34 इंचेस तक ग्रेट डेन की हाइट होती है ग्रेट डेन टॉलेज डॉप फोल्डर जियूस ने सबसे लंबा डॉप होने में फर्ष्ट नमबर में था जियूस का नाम यह बहुत अच्छी ब्रीड होती है और में सबसे उची ब्रीड है इनकी मैक्सिमाम हाइट होती है 34-35 इंचेस तक और आप इन अच्छे से खाना देंगे तो यह अच्छे से और बढ़ेंगे तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना है मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और कोमेंट कर लिए तो फ्रेंड्स से बढ़ेंगे कैसे खाना है making